फ्रेंड्स, आज हम समझेंगे What और Which के बीच में डिफरेंस। तो चलिए देखिए जरा, जब हम बात करेंगे What की, जब हम What करेंगे, आ, बात करेंगे What की, तो सबसे पहले समझिएगा कि ये एक प्रोनाउन के जैसा काम करता है और ये एक एडजेक्टिव के जैसा काम करता है। देखिए, इतनी बेसिक जानकारी अगर आपको नहीं है तो दिक्कत है। आप सिर्फ जानते हैं कि What मीन्स क्या होता है, तो What एक प्रोनाउन भी है और What एक एडजेक्टिव भी है। जरा देखिए एग्जांपल्स समझिए। अगर मैं कहूं What is your name, आप ये सेंटेंस बचपन से सीखा होगा, What is your name. तो यहां पर अगर आपसे कोई पूछ दिया जाए कि What क्या है, तो सर यहां पर What जो है एक प्रोनाउन है जिसको इंटेरोगेटिव प्रोनाउन कहते हैं। अब जरा देखिए दूसरा लिखते हैं हम, What subject do you like, कौन सा सब्जेक्ट आपको पसंद है। अगर आपको कोई कहे कि यहां पर What क्या है, तो यहां पर What है सर एडजेक्टिव। यहां पर क्यों एडजेक्टिव है? क्योंकि बगल में इसके नाउन लगा हुआ है। चलिए ये चीजें समझ में आ गई। अभी डिफरेंस करेंगे हम, आते हैं Which को लेकर। जब हम Which की बात करते हैं तो Which भी हमारा एक, अ, प्रोनाउन है और ये आपका एक एडजेक्टिव है। चलिए जरा अब समझते हैं। जैसे अगर मैं एग्जांपल्स के थ्रू करूं, Which is your favourite movie, Which is your favourite movie, कौन सी आपकी फेवरेट मूवी है। तो यहां पर अगर आपसे Which पूछा जाए तो ये अगेन आप इसको कहेंगे इंटेरोगेटिव प्रोनाउन। ठीक है, अब आगे समझिए, इसको मैं लिखूं Which movie have you watched recently, Which movie have you watched recently. अब यहां पर आपसे कोई Which पूछा जाए तो Which क्या है सर? इंटेरोगेटिव एडजेक्टिव है। तो देखिए ये हो गया हमारा बेसिक्स। ठीक है, हमने इंटेरोगेटिव एडजेक्टिव इंटेरोगेटिव प्रोनाउन समझ लिया। अब आते हैं कि दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है, जरा समझिएगा अच्छे से। जब आप What की बात करते हैं देन यहां पर विदाउट ऑप्शंस होता है, विदाउट चॉइस होता है, विदाउट ऑप्शंस या चॉइसेस, आपको कोई भी चॉइसेस नहीं दी जाती है। और इसके बाद आपको पता चलेगा कि अभी तक हमने What का यूज या Which का यूज गलत किया है। ठीक है, अगर मैं Which की बात करूं तो Which आपका है विद चॉइस और ऑप्शंस। अगर मैं आपसे पूछूं कि what is your favourite movie, then सही है, इसमें हमने कोई भी ऑप्शंस आपको नहीं दिया। What is your favourite movie, अब पीछे वाला एग्जांपल जो हम लिखे हैं वही को आते हैं। Which is your favourite movie, but अभी ये क्वेश्चंस कंप्लीट नहीं हुआ है, अभी हमें उनमें देना पड़ेगा हॉरर, कॉमेडी, रोमांस या रोमांटिक, ठीक है, रोमांटिक एटसेट्रा। तो जरा समझिए कि जब आप Which का इस्तेमाल करेंगे तो आपको ऑप्शंस देना पड़ेगा, और अगर आप What का यूज करेंगे तो आपको ऑप्शंस देने की जरूरत नहीं है। Both are used for the same action और सेम लाइक, uh, कंडीशन। एक ही कंडीशन के लिए, एक ही तरह के कंडीशन के लिए दोनों का इस्तेमाल होता है, बट अंतर सिर्फ इतना है कि यहां आपको ऑप्शंस नहीं देना है, जब Which में आपको ऑप्शंस देना है। आई होप What और Which का बेसिक प्लस डिफरेंस दोनों आपको समझ में आ गया। तो वीडियो को शेयर करिए और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you.